कौनों से यहां केवडिया इस एकता नगर में आये पुलिस बलके साथ ही NCC के नवजवान कला से जुड़े हुए सारे आर्टिस्ट देश के विभिन हिस्सों में एकता दौड रन फर यूनिटी में शामिल हो रे कि नागरीग भाई भैन कि देश के सभी स्कुलों के छात्र छात्राएं अन्य महानुभाव और सभी देश स्वाचियों मैं एकता नगर में हूँ पर मेरा मन मोर्बी के पीडितों से जुड़ा हुआ है शाहेदी जीवन में पहुत कम ऐसी पीड़ा मैंने अनुभाव की होगी एक तरफ दर्द से भरा पीड़ी दिल है और दूसरी तरफ कर्मा और कर्तव्य का पत है इस कर्तव्य पत की जिम्मेवारी को लेते हुए मैं आपके बीच में हूँ लेकिन करुणा से भरा मन उन पीड़ित परिवारों के बीच में है हाथ से में जिन लोगों को अपना जीवन गवाना पड़ा है मैं उनके परिवारों के परती अपनी संवेदना व्यक्त करता हूँ दुख की इस घड़ी में सरकार हर तरह से पीड़ित परिवारों के साथ हैं गुजरा सरकार पूरी शक्ति से कल साम से ही राहत और बचाव कार्यों में जूटी हुई है केंद्र सरकार की तरफ से भी राज्य सरकार को पूरी मदद दी जा रही है बचाव कार्यों में एंडियारेट की टीमों को लगाया गया है सेना और वायू सेना भी राहत के काम में जूटी हुई है जिन लोगों का अस्पठाल में इलाज चल रहा है वहां भी पूरी मुस्तेदी बरती जा रही है है, लोगों की दिक्कते कम से कम हो इसे प्राफिक्ता दे जा रही है हाथसे की खबर मिलने के बाद ही गुजरात के मुख्यमंत्री सिबान भुपेंदर भाई रात को ही मोर भी पहुँच गए थे कल से ही वो राहत और बचाव के कारियों के कमान समवाले हुए है राज्य सरकार के तरफ से इस हाथसे की जाँच के लिए एक कमिटी भी बना दी गई है मैं देश के लोगों को अस्वस्त करता हूं कि राहत और बचाव के कारियों में कोई कमी नहीं आने दी जाएगी आज राष्टिय एकता दिवस का यह अउसर भी हमें एक जूट होकर इस मुष्टिल गड़ी का सामना करने करतब्य पत्पर बने रहने की पेनना दे रहा है कठीन से कठीन परिस्थित्यों में सरदार पटेल का धैरिया उनकी तत्परता से सीख लेते हुए हम काम करते रहें आगे भी करते रहें साथियों वर्ष 2022 में राष्ट्रिय एक ता दिवस का बहुत विशेश आउसर के रुप में मैं इसे देख रहा हूँ कि यह वो वर्ष हैं जब हमने अपनी आजादी के 75 वर्ष पूरे किये हैं हम नए संकल्पों के साथ आगे बढ़ रहे हैं आज एक ता नगर में यह जब परेड हुई है हमें इस बात का एसास भी दिला रही हैं कि जब सब एक साथ चलते हैं एक साथ आगे बढ़ते हैं तो असंभव को भी संभव बनाया जा सकता है आज यहां देश भर से आये हुए कुछ कलाकार सांस्कृतिक कारकम भी करने वाले थे भारत के विवित दुरुत्यों को भी प्रदर्शित करने वाले थे लेकिन कटकल की घटना इतनी दुखत थी कि आज के इस कारकम में से इस कार उस कारकम को हटा दिया गया मैं उन सभी कलाकारों से उनके यहां तक आना उन्होंने जो पिछले के दोर महरत की है लेकिन आज उनको मौका नहीं मिला मैं उनके दुख को समझ सकता हूँ लेकिन कुछ परिस्तित्यां ऐसी है साथियों यह एक जुटता यह अनुशाचन परिवार समाज गाओं राज्य और देश हर स्तर पर आवशक है और इसके दर्शन आज हम देश के कौने कौने में कर भी रहे हैं आज देश भर में पचचतर हजार एकता दौर रन फ़र युनिटी हो रही हैं लाखों लोग जुट रहे हैं देश का जन जन लोह पुरूष सरदार वल्लभाई पटेल की संकल्प सक्ति से प्रेणा ले रहा है आज देश का जन जन अम्रुत काल के पंच प्राणों को जांगरित करने के लिए राष्ट की एकता और अखन्दता के लिए संकल्प ले रहा है साथियों राष्ट ये एकता दिवस्क ये अवसर के वड़िया एकता नगर की ये धर्ती और स्टेची ओफ यूनिटी हमें निरंतर ये ऐसास दिलाते हैं कि आजहादी के समय अगर भारत के पास सरदार पटेल जैसा नेत्रुत्व नहोता तो क्या होता है क्या होता अगर साड़े पांच सो से जादा रियासत एक जुट नहीं हुई होती क्या होता अगर हमारे राज्यादा तर राजे वाड़े त्याग की परिकाश्ट पराकाश्टा न दिखाते मा भारती में आस्था न दिखाते आज हम जैसा भारत देख रहे हैं हम उसकी कलपना भी नहीं कर सकते थे एक कथीन कारिया यह असंभव कारिया सिर्फ और सिर्फ सर्दार पटेल ने ही सिद्ध किया जात्यों सर्दार साथ की जन्मजैंती और राष्टे एक का दिवस यह हमारे लिए केवल तारिख भर नहीं है यह भारत के सांस्कृतिक सामर्थ का एक महा पर्वभी है भारत के लिए एकता कभी भी विवस्तान नहीं रही है भारत के लिए एकता सदा सरवदा विशेश्ता रही है एकता हमारी विशेश्तता रही है एकता की भावना भारत के मानस में हमारे अंतरमन में कितनी रची बसी हैं हमें अपनी इस खुबी का अक्सर एसास नहीं होता है कभी कभी ओजल हो जाती है लेकिन आप देखिए जब भी देश पर कोई प्राकृतिक आपदा आती है तो पुरा देश एक साथ खड़ा हो जाता है आपदा उत्तर में हो या तक्षिण में पूरब में हो या पश्ची में हिस्से में ये माईने नहीं लगती है पूरा भारत एक जूट होकर सेवा, सहयोग और संबेदना के साथ खड़ा हो जाता है कल ही देख लीजे न मोरबी में हाथ्सा हुआ उसके बाद हर एक देश मासी हाथ्से का सिकार हुए लोगों की सुरुच्छा के लिए प्राथ्सना कर रहा है, स्थानिय लोग हाथ्से की जगह पर अस्पतालों में हर संबव मदद के लिए खुद आगे आ रहे हैं यही तो यही तो एक जुटता की ताकत है, कोरोना के इतना बड़ा उदहान भी हमारे सामने है ताली धाली की भावनात मग एक जुटता से लेकर, राशन, दवाई और वैक्सिन्स के सयोग तक देश एक परिवार की तरह आगे बढ़ा, सीमा पर या सीमा के पार, जब भारत की सेना सवर्य दिखाती है तो पुरे देश में एक जैसे जजबात होते हैं, एक जैसा जजबा होता है जब ऑलिम्पिक्स में भारत की युवां तिरंगे की शान बढ़ाते हैं तो पुरे देश में एक जैसा जश्न मनता है जब देश क्रिकेट का मैच जिता है तो देश में एक जैसा जुनून होता है हमारे जस्न के सांस्कृतिक तार तरीके अलग-अलग होते हैं लेकिन भावना एक जैसी ही होती है देश की ये एकता ये एक जुड़ता एक दुसरे के लिए अपना पन ये बताता है कि एक राष्ट के रुप में भारत की जड़े कितनी गहरी है और साथियों भारत की यही एकता हमारे दुश्मनों को खटकती है आज से नहीं बलकि सैंकडों वर्षों पहले गुलामी के लंबे कालखण में भारत की येकता हमारे दुश्मनों को चूपती रही है इसलिए गुलामी के सैंकडों वर्षों में हमारे देश में जितने भी विदेशी आकरांता आए उन्होंने भारत में विभेद पैदा करने के लिए हर मुम्किन कोशिश की उन्होंने भारत को बांटने के लिए भारत को तोड़ने के लिए सब कुछ किया हम फिर भी उसका मुकाबला कर सके क्योंकि एकता का अमरत हमारे भीतर जिवन्त था जिवन्त धारा के रुप में बह रहा था लेकिन वो काल खंड लंबा था जो जहर उस दोर में घोला गया उसका नुक्षान देश आज भी भुगत रहा है इसलिए ही हमने बज़वारा भी देखा और भारत के दुश्मनों को उसका फायदा उठाते भी देखा इसलिए हमें आज बहुत सावधान भी रहना है अतीद की तरह ही भारत के उतकर सरुथान से परिशान होने वाली ताकते आज भी मौजूद है वो आज भी हमें तोड़ने की हमें बाटने की हर कोशिश करती है हमें जातियों के नाम पर रड़ाने के लिए तरह तरह के नरेटिव गड़े जाते हैं प्रांतों के नाम पर हमें बाटने की कोशिश होती है कभी एक भारतिय भाषा को दूसरी भारतिय भाषा का दुष्वन बनाने के लिए केंपेंच चलाए जाते हैं इतिहास को भी इस तरह परिश किया जाता है ताकि देश के लोग जुड़े नहीं बल्कि एक दूसरे से दूर हो और भाईयों बहनों इसे एक और बात हमारे लिए ध्यान रखनी आवश्यक है यह जरूरी नहीं है कि देश को कमजोर करने वाली ताकत हमेशा हमारे खुले दुष्वन के रुप में ही आए कई बार यह ताकत गुलामी की मानसीता के रुप में हमारे भीतर घर कर जाती है कई बार यह ताकत हमारे व्यक्तिकत स्वार्थों के जरिये सेन्दमारी करती है कई बार यह तुष्टी करन के रुप में कभी परिवारवाद के रुप में कभी लालच और प्रस्थाचार के रुप में दरवाजे तक दस्तक दे देती हैं जो देश को बाड़ती और कमजोर करती है लेकिन हमें उन्हें जवाब देना होगा हमें जवाब देना होगा भारत मा के संतान के रुप में हमें जवाब देना होगा एक हिंदुस्तानी के रुप में हमें एक जुड रहना होगा एक साथ रहना होगा विभेत के जहर का जवाब हमें एक ताके इसी अम्रित से देना है यही नाए भारत की ताकत है साथियों आज राष्टिय एक ता दिवस पर मैं सरदार साम द्वारा हमें सौंपे दाइत्व को फिर दोहराना चाहता हूँ उन्होंने हमें ये जिम्मेदारी भी दी थी कि हम देश की एकता को मजबूत करें एक राश के तौर पर देश को मजबूत करें ये एकता तब मजबूत होगी जब हर नागरिक एक जैसे कर्तब्यबोत से ये जिम्मेदारी संभा लेगा आदेश इसी कर्तब्यबोत से सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और सबका प्रयास इस मंत्र को लेकर विकास के मार्क पर आगे बढ़ रहा है आदेश में हर कौने में हर गाओं में हर वर्क के लिए और हर व्यक्ति के लिए मिना भेदभाव के एक जैसी नीतियां पहुँच रही है आज अगर गुजरात के सूरत में सामान्य मानवी को मुप्त वैक्सिन लग रही हैं तो अरुनाचल के सियांग में भी उतनी ही आसानी से मुप्त वैक्सिन उपलब्द है आज अगर एम्स गुरकपूर में है तो बिलास बुर्दरपंगा गोहाटी और राजकोट समेथ देश के दुसरे शहरों में भी है आज एक और तमिल लाडु में डिफेंस कोरिडोर बन रहा है तो उत्तर प्रदेश में भी डिफेंस कोरिडोर का काम तेजी से आगे बढ़ रहा है आज नौर्थ इसकी किसी रसोई में खाना बन रहा हो या तमिल लाडु की किसी सम्यल अरई में खाना बन रहा हो भाशा भले अलग हो भोजन भले अलग हो लेकिन माता और बहनों को तुए सी मुक्ति दलाने वाला उजवला सिलेंडर हर जगे है हमारी जो भी नीतियां है सबकी नियत एक ही है आखरी पाइदान पर खड़े व्यक्ति तक पहुंच रा उसे विकास की मुख्य धारा से जोड़दा साथ क्यों हमारे देश के करोड़ों लोगों ने दसकों तक अपनी मौलिक जरुरतों के लिए भी लंबा इंतजार किया है बुनियादी सुविधाओं के बीच की खाई जितनी कम होगी उतनी ही एकता भी मजबूत होगी इसलिए आज देश में सेचुरेशन के सिध्धान पर काम हो रहा है लक्स ये कि हर योजना का अलाब हर लाभारती तक पहुंचे इसलिए आज हाउसिंग फर आल डिजिटल कनेक्टिविटी फर आल क्लीन कुकिंग फर आल इलेक्रिसिटी फर आल ऐसे अनेक अभ्यान चलाए जा रहे हैं आज शत प्रतीशत नागरी तक पहुंचेने का है मिशन केवल एक जैसी सुविधाव का ही मिशन नहीं है ये मिशन एक जूट लक्ष, एक जूट विकास, और एक जूट प्रयास का भी मिशन है आज जीवन की मौलिक जरूरतों के लिए शत प्रतीशत कवरेज देश और समिधान में सामान्य मानवी के विश्वास का माध्यम बन रहा है ये सामान्य मानवी के आत्म विश्वास का माध्यम बन रहा है यही सरदार पटेल के भारत का विजन है जिसमें हर भारतवासी के लिए समान अउसर होंगे समान ताकी भावना होगी आदेश उस विजन को ले साकार होते देख रहा है ताथ यो बिते आठ वर्षों में देश ने हर उस समाज को प्राथफिक्ता दी है जिसे दसकों तक उपईच्छा का शिकार होना पड़ा था इसलिए देश ने आदिवासी के गवरोव को याद करने के लिए चन जातिय गवरोव दिवस मनाने की परंपरा शुरू की देश के कई राज्यों में आदिवासी स्वातंतर संग्राम में उनकी भूमिका उसको लेकर के मिज्जिम भी मनाये जा रहे हैं कल मैं यहां मानगर जाने वाला हूँ उसके बाद मैं जाबू गोड़ा भी जाओंगा मेरा देश वास्यों से आग रहे हैं कि मानगर धाम और जाबू गोड़ा के इत्यास को भी जरूर जाने विदेशी अकरांतों द्वारा किये गए कितने ही नर्समवारों का सामना करते हुए हमें आजहादी मिली है आजकी युवापिड़ी को ये भी सब जानने आ बहुत आवशक है तभी हम आजहादी की किमत भी समझ पाएंगे एक जुड़ता की किमत भी जान पाएंगे साथियों हमार यहां कहां भी गया है एक्यम बलं एक्यम बलं समाजस्य तद्वावेस दुर्बलह तसमात एक्यम प्रसंसंती ध्रड़म रास्त हितेशणा अर्थात किसी भी समाज की ताकत उसकी एकता होती है इसलिए मजबूत रास के हितेशी एकता की इस भावना की प्रसंसा करते हैं उसके लिए प्रयास करते हैं इसलिए देश की एकता और एक जुड़ता हम सबका सामुही दाइत्व है यह एकता नगर भारत का एक ऐसा मोडल सहर विक्सित हो रहा है जो देश ही नहीं बलकि पूरी दुनिया में अभुत पुर्व होगा लोगों की एकता से जन भागीदारी की सक्ति से विक्सित होता एकता नगर आज भव्य भी हो रहा है और दिद्व भी हो रहा है स्टेजी अफ यूनिटी के रूप में दुनिया की सबसे विशाल प्रतिवा की प्रेणा हमारे बीश में है भविश में एकता नगर भारत का एक ऐसा सहर बनने जा रहा है जो अभित्पुर्व भी होगा और विश्वस्लिय भी होगा जब देश में परियावरन की रख्षा के लिए किसी मॉडल सहर की बात होगी एकता नगर का नाम आएगा जब देश में बिजली बचाने के बाले LED प्रकासिर किसी मॉडल सहर की बात होगी सबसे पहले एकता नगर का नाम आएगा जब देश में solar power से चलने वाले clean transport system के बाध आयगी तो सबसे एकतानगर का नाम आएगा जब देश में पतुभ पक्षों के समरुक्षन की बात होगी विभीynn में प्रजातियों के जीव जनतों के समरुक्षन की बात होगी तो सबसे पहले एक्ता नगर का नाम आएगा कि कल ही मुझे यहां मियाव की मियावा की मियावा की फोरेस्ट और मेज गाणन का लोकारपन करने का आउसर मिला है यहां का एक्ता मौल एक्ता नर्शरी विवीटता में एक्ता को प्रदर्सित करने वाला विश्व वन एक्ता फेरी एक्ता रेल्वेस्ट्रेशन यह सारे उपकरम राष्ट ये एक्ता को मजबूत करने की प्रेना है अब तो एक्ता नगर में एक और नया सितारा भी जुड़ने जा रहा है आज मैं इस बारे में भी आपको बताना चाहता और अभी जब हम सरदार साब को सुन रहे थे उन्होंने जिस भावना को व्यक्त किया उस भावना को उसमें प्रतिमिम में हम कर रहे हैं आजाति के बाद देश की एकता में सरदार सामने जो भूमी का निभाई थी उसमें बहुत बड़ा सहयोग देश के राजा रजवारों ने भी किया था जिन राज परिवारों ने सदियों तक सत्ता संभाली देश की एकता के लिए एक नई व्यवस्ता में उन्हों ने अपने अधिकारों को कर्तब व्यभाव से समर्पित कर दिया उनके इस योगदान की आजहादी के बाद दसकों तक उपेक्षा हुई है अब एकता नगर में उन राज परिवारों के उन राज व्यवस्ताओं के त्याग को समर्पित एक मुझ्यम बनाया जाएगा ये देश की एकता के लिए त्याग की परंपरा को नई पीडियों तक पहुचाएगा और मैं गुज्रात सरकार का भी आभारी हूँ को उन्हें इस दिशा में काफी ग्राउन वर्क पूरा किया है मुझे विश्वास है सरदार साथ की प्रेड़ा राश्ट्य एकता को मजबूत करने के लिए निरंतर हम सब का मारदर्शन करेगी हम सब मिलकर ससक्त भारत का सपना पुरा करेंगे इसी विश्वास के थाथ मैं आप सबसे आगर करूँगा मैं जब कहूँगा सरदार पटेल आप दो बार बोलेंगे अमर रहे अमर रहे सरदार पटेल सरदार पटेल सरदार पटेल भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवार